बिहार के नए डीजीपी आलोक राज मुजफ्फरपुर के रहने वाले हैं और मुजफ्फरपुर में जो शराब बिक रही है, पंजाब निर्मित शराब जो 20 लाख रुपए की शराब मुजफ्फरपुर में बेचने के लिए मंगाई गई, ये दुकान किसका है और वो कौन है जो डीजीपी को डायरेक्ट चैलेंज कर रहा है? क्या आप मुजफ्फरपुर के रहने वाले हैं? हम मुजफ्फरपुर में शराब बेचेंगे, हिम्मत है तो दुकान बंद करके दिखाइए। भाई ये तो गजब का चैलेंज है। इस पूरी खबर को देखिए और समझिए कि आखिर चैलेंज क्यों है, कौन दे रहा है, मामला क्या है, ये मामला सामने कैसे आया और 20 लाख का शराब आखिर मुजफ्फरपुर में पहुंचा कैसे। बहुत सारे सवालों के जवाब लोगों के दिमाग में हैं। बहुत सारे सवाल कि बिहार में शराब बंद है या शराब चालू है। बंद है तो शराब आया कैसे, चालू है तो आप बिहार में शराबबंदी की ढोल क्यों पीट रहे हैं? आपके आपके ही जिला में खुलेआम शराब बेचा जा रहा है, क्या कर लेंगे आप? कीजिए। उत्पाद विभाग के सहायक सहायक उपायुक्त विजय शेखर दुबे, इनको जानकारी मिली कि उत्तर प्रदेश के नंबर प्लेट से लगा हुआ एक गाड़ी पंजाब निर्मित शराब लेकर आ रही है और इसके बाद ये एक टीम गठित करते हैं और इसके बाद ये छापेमारी में लग जाते हैं। तो अंबारा चौक के पास एक लाइन होटल के पास खड़ी एक ट्रक में ये सारा शराब छिपाया गया था। लेकिन हैरान करने वाली बात यह है कि एक घंटा लगा पुलिस को उस गाड़ी के अंदर से शराब ढूंढने में, एक घंटा का समय लगा। इतना बेजोड़ तरीके से उस गाड़ी के अंदर तहखाना बनाकर शराब को छिपाया गया था। लेकिन ये तो पुलिस का बेजोड़ बहुत ही ज़बरदस्त सोर्स था, जिस सोर्स के माध्यम से इंफॉर्मेशन मिली और ये कार्रवाई हुई। लेकिन सवाल ये नहीं है कि 20 लाख का शराब पकड़ा गया, इंग्लिश पंजाब निर्मित। सवाल ये है कि तस्कर का पता नहीं है।
ड्राइवर खलासी फरार हो गया और जैसा कि अक्सर होता है, अगर एक लाख से ऊपर का शराब पकड़ा जाता है तो ड्राइवर खलासी और तस्कर फरार हो जाता है, जैसा कि इसमें भी हुआ। तो ये चैलेंज किसको दिया जा रहा है, डीजीपी साहब को या बिहार सरकार को? किसे दिया जा रहा है चैलेंज ये कि आप बिहार के रहने वाले हैं मुजफ्फरपुर के और हम भी मुजफ्फरपुर में शराब बेचेंगे, क्या कीजिएगा आप? लेकिन ये डीजीपी साहब का उपलब्धि है कि 20 लाख का शराब पकड़कर और तस्करों को ये करारा जवाब दिया गया कि नए डीजीपी साहब हैं, सख्त हैं और सख्त आदेश है पूरे प्रदेश में, एक भी तस्कर बिहार के अंदर अब फले फूलेगा नहीं। लेकिन ये तो मामूली सी बात है, ये तो टेलर है। हमने कई रिपोर्ट में ये कहा है कि बिहार में दशहरा और दीपावली में खपाने के लिए 20 लाख का नहीं, 20 करोड़ से ज़्यादा का शराब मंगाया जा रहा है, मंगाया जा चुका है और मंगाया जाएगा, क्योंकि ये सिलसिला रोकना या रुकना मुश्किल है। कारण है कि जिसके बदौलत बिहार में शराब बंद हुआ है, एक जीविका दीदी और दूसरे बिहार पुलिस, यही लोग तो इस दो नंबर के काम को बढ़ावा दे रहे हैं, संरक्षण दे रहे हैं। कैसे संभव है? नेता जो बयान देते हैं, क्यों देते हैं बयान? कारण यही है कि संरक्षण मिला हुआ है और वो डरते नहीं हैं, बयान देते हैं। और ये जो 20 लाख का शराब जब्त किया गया है ना, इसके बारे में जानते हैं क्या कहा जा रहा है कि ये लोकल लेवल पर, लोकल स्तर पे इसे खपाने की तैयारी था दशहरा और दीपावली के दरमियान। लेकिन एक खेप आप पकड़ लिए तो इसका मतलब ये नहीं है कि अब ये शराब लाना छोड़ देंगे और शराब बेचना छोड़ देंगे। ये 20 लाख इनके लिए ठीक वैसे ही है जैसे आज के डेट में जो पचास हज़ार की सैलरी कमा रहा हो, सैलरी का काम जॉब करता हो, उसके लिए दस रुपये खर्च करना। जो पचास हज़ार रुपये का सैलरी कमा रहा हो, पचास हज़ार जिसको मिलता हो, वो दस रुपये खर्च कर दे तो उसे क्या फ़र्क पड़ेगा। वैसे ये बीस लाख रुपये है तस्करों के लिए, इसे रिकवर किया जाएगा। बीस लाख रुपए का जो शराब जब्त किया गया है, इसे रिकवर करने के लिए अब और करोड़ों का शराब मंगाया जाएगा और इस बार तैयारी कंप्लीट होगा।
अगर पुलिस वाले का नज़र पड़ भी जाए तो उसे बाईपास कर दिया जाएगा। यही तो हो रहा है बिहार में। बताइए मुजफ्फरपुर कैसे पहुंच गया बीस लाख का शराब ट्रक में भर के? कैसे? है जवाब कोई? नहीं जवाब है, क्योंकि सच्चाई है ये। अब सवाल ये है कि बिहार सरकार का स्टैंड क्या है? शराब बंद है बिहार में या शराब चालू है? डीजीपी साहब क्या कहना चाहेंगे, बिहार में शराब बंद है या शराब चालू है? आपके पुलिस वाले शराब रोकने में सक्षम हैं या असक्षम हैं? क्या जवाब क्या है? तो जाहिर सी बात है कि जवाब यही आता है कि सख्त कार्रवाई हो रही है, जो कोई भी इसमें इन्वॉल्व है उसके खिलाफ छापेमारी की जा रही है, जल्द ही पकड़ा जाएगा। लेकिन आज तक क्या कभी आपने ये खबर सुना कि जो कुछ दिन पहले शराब तस्कर फरार हो गया था, इतना शराब के साथ जो गाड़ी पकड़ा गया था वो तस्कर पकड़ा गया हो? संभव ही नहीं है, होता ही नहीं है और होगा भी नहीं। कारण ये है कि सब लिपापोती का काम, सब जगह मैनेज का काम होता है, तो सख्त कार्रवाई होगी कहाँ से और कैसे होगी? जहाँ मैनेज होता हो जिस प्रदेश में, वहाँ सख्त कार्रवाई कैसे हो सकता है? लेकिन बिहार में 20 लाख का शराब ये पकड़ा गया, तो इससे बिहार पुलिस को, उत्पाद विभाग को, डीजीपी साहब को, बिहार सरकार को एक बड़ा चेतावनी है ये। और इस चेतावनी को चैलेंज के रूप में स्वीकार करते हुए वो तमाम तस्करों का खेप पकड़ के और बिहार में जहरीली और नकली शराब से दशहरा और दीपावली पर होने वाले नुकसान को बचा लें। यही विनती है कि बिहार में नकली और जहरीली शराब से बिहार के लोगों को बचा लीजिए, क्योंकि बिहार में स्पेशल, बिहार में शराब भेजने भेजने के लिए, बिहार में शराब खपाने के लिए दूसरे राज्यों में नकली इंग्लिश शराब बनाने की फैक्ट्री लगा दी जाती है। पूरी की पूरी फैक्ट्री नकली, नकली रेपर, नकली स्टिकर, नकली होलोग्राम और नकली शराब, और असली बोतल में पैक करके होलोग्राम लगाकर असली कीमत वसूल की जाती है। तो इन तमाम चीज़ों से अगर बिहार के लोगों को बचाना चाहते हैं डीजीपी साहब, बिहार के सीएम साहब, तो आपको ज़मीनी स्तर से जुड़कर काम करना होगा और आधुनिक टेक्नोलॉजी के साथ काम करना होगा, ताकि कोई भी तस्कर अपना अपने कार्यों को अंजाम देने से पहले इसी तरह से पकड़ा जाए। ये ज़रूरी नहीं है कि आपका जो सोर्स यहाँ पे काम किया सभी की जगह काम कर ही जाए, इसलिए सोर्स के ऊपर भी निगरानी रखें, कहीं ऐसा ना हो कि वह भी बाईपास करने लगे। तो उम्मीद है कि बिहार सरकार और बिहार सरकार के नए डीजीपी साहब इन सब मुद्दों पे ध्यान देंगे ताकि बिहार की जनता को ज़्यादा से ज़्यादा सुरक्षा मिले और लोग जहरीले और नकली शिकार होने से बचें। अच्छा लगा हो रिपोर्ट तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन कॉल पर सेट कर लें। नमस्कार, जय हिंद, थैंक यू.